आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो इस क्वेश्चन में मुझे क्या गिवन है, that explain anomalous behaviour of water, write its effect in lakes and ponds. तो देखो क्वेश्चन मुझे क्या बोल रहा है कि जो water का एनोमलस बिहेवियर होता है वो मुझे एक्सप्लेन करना है और उसका जो लेक्स और ponds के ऊपर जो इफेक्ट होता है वो भी मुझे बताना है। तो देखो जनरली हम क्या देखते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट हमारे पास है तो उसकी कुछ वॉल्यूम है, मान लो वी, ठीक है, तो उसका अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूँगा तो हम जनरली क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि इसकी वॉल्यूम जो है ये इंक्रीज करेगी, या अगर मैं टेम्परेचर को डिक्रीज कर रहा हूँ तो ये इसमें वॉल्यूम में जो है कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है। लेकिन water के जो केस है वो थोड़ा अलग है, ठीक है। Water के केस में क्या होता है, water के केस में ये होता है कि 4 डिग्री सेल्सियस तक की अगर मैं बात करूँ तो मान लो किसी हाई टेम्परेचर से मैं किसी हाई टेम्परेचर से इसका टेम्परेचर मैंने डिक्रीज़ करना स्टार्ट किया, ठीक है, टेम्परेचर डिक्रीज़ करना स्टार्ट किया तो 4 डिग्री सेल्सियस तक जब तक इसका टेम्परेचर पहुंचेगा तब तक तो इसका बिहेवियर भी नॉर्मल ही रहेगा, यानी कि हम टेम्परेचर डिक्रीज़ कर रहे हैं तो इसकी वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्ट होगी, ठीक है, इसकी वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्ट होगी। लेकिन जैसे ही हम 4 डिग्री सेल्सियस पे पहुंच जाएंगे या उससे नीचे टेम्परेचर्स पे जाएंगे like 3 degree Celsius and all up to 0 degree Celsius, हमें क्या देखने को मिलेगा कि इसकी वॉल्यूम जो है इंक्रीज हो रही है, इसकी वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, देखो यहाँ पहले वॉल्यूम डिक्रीज हो रही थी तो हमारी डेंसिटी क्या होती है, मास अपॉन वॉल्यूम, तो वॉल्यूम डिक्रीज हो रही थी हमारी, मास तो कांस्टेंट रहेगा, वॉल्यूम डिक्रीज हो रही थी तो हमारी डेंसिटी इंक्रीज हो रही थी। लेकिन अब 4 डिग्री से नीचे जाने पे वॉल्यूम मेरी इंक्रीज हो रही है, अब वॉल्यूम जब इंक्रीज हो रही होगी तो डेंसिटी डिक्रीज होगी, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं एनोमलस बिहेवियर of water, ठीक है। इसका बिहेवियर जनरल तो नहीं है कि हाई टेम्परेचर पे, अ, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो वॉल्यूम इंक्रीज हो या डिक्रीज कर रहे हैं तो डिक्रीज हो, लेकिन नौ, अ, 4 डिग्री से ज़्यादा पे इसका नॉर्मल बिहेवियर है, लेकिन 4 डिग्री का जो रेंज है 0 टू 4 डिग्री, उसमें इसका बिहेवियर चेंज हो जाता है, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि विंटर्स के टाइम पे जो भी हमारी कोल्ड प्लेसेस होती है, ठीक है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा कोल्डनेस होती है, वहाँ पे जो लेक्स और ponds होते हैं उनमें क्या होता है कि जो ये अपर लेयर है, ये अपर लेयर फ्रीज हो जाती है, ठीक है, ये अपर लेयर फ्रीज हो जाती है, लेकिन इसके नीचे स्टिल water ही होता है, ठीक है। अपर लेयर तो फ्रीज हो गई सर्दी की वजह से, लेकिन इसकी वजह से इसमें हीट का ट्रांसफर नहीं हो पाता, इसकी वजह से अंदर स्टिल water ही होता है। तो इससे क्या होता है कि इससे जो लेक्स और ponds में जो एक्वेटिक लाइफ होती है, uh, it helps aquatic life to survive, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है कि अंदर का ये जो पानी है हमारा ये फ्रीज नहीं हो पाता, अंदर स्टिल water ही होता है और उसका टेम्परेचर भी इतना ज़्यादा ठंडा नहीं होता as compare to outer temperature, ठीक है। तो उससे हमारा जो एक्वेटिक लाइफ होती है इन लेक्स और ponds की, वो इजीली सर्वाइव कर पाती है, ओके। तो I hope आप लोगों को क्लियरली समझ आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।